नमस्कार, चटपटी खबरों के न्यूज़ प्लेटर में आपका स्वागत है। मैं हूं आपका दोस्त amit rajpoot. अगर आपसे पूछा जाए कि स्पंज भी कोई खाने की चीज है तो आपका जवाब निश्चित रूप से ना होगा। लेकिन इंग्लैंड के सरी इलाके की एक लड़की रोजी स्किनर शौक से स्पंज खाती हैं। 19 वर्षीय रोजी जब 5 साल की थीं तभी से उसे स्पंज खाने की लत लग गई थी। बचपन में स्पंज खाने की वजह से उसने अपना एक दांत गंवा दिया था। जब वह 13 साल की थी तब इसी कारण उसकी सर्जरी भी हुई थी, जिसमें उसके पेट से स्पंज का एक बड़ा गुच्छा निकाला गया था। अब बड़े होने पर भी उसकी यह आदत छूटी नहीं है। वह स्पंज के छोटे-छोटे टुकड़े काटकर दिन भर खाती रहती है। रोजी बताती है कि मुझे गीले स्पंज का स्वाद बहुत अच्छा लगता है। मुंह में गीले स्पंज मात्र से मैं बहुत खुश हो जाती हूँ। हफ्ते भर में रोजी दो बड़े स्पंज खा जाती है। दरअसल रोजी पीका सिंड्रोम से ग्रसित हैं। इस सिंड्रोम से प्रभावित होने वाले स्पंज, कॉर्पेट और अन्य घरेलू चीजें खाने लगते हैं। ये रोग आपको थोड़ा अटपटा लग सकता है, लेकिन सिर्फ इतना ही नहीं। कभी आपने एक ही लीवर के दो जुड़वा बच्चों को देखा है? अगर नहीं तो सुनिए। एक ही लीवर के साथ जुड़वा पैदा होने वाली दो बच्चियों रजिया और रेहाना को उनके माता-पिता ने अलग करने की ठानी। ये परिवार जम्मू कश्मीर का रहने वाला है। इन दोनों बच्चियों में एक खेल रही होती थी तो दूसरी रो रही होती थी, एक हंसती थी तो दूसरी दूध पी रही होती थी। कुछ ऐसी ही जिंदगी कट रही थी दोनों बच्चियों की। लेकिन डॉक्टर ने अपने अनुभव से इन दोनों बच्चियों को अलग-अलग करने का फैसला किया, जबकि मेडिकल बुक में ऐसे बच्चों को अलग करने का कोई भी तरीका नहीं बताया गया है। इस सर्जरी को अंजाम तक पहुंचाने वाले डॉक्टर ए एस सोइन का दावा है कि देश में पहली बार लीवर से जुड़ी बच्चियों को अलग करके नई जिंदगी दी गई है। ये सर्जरी गुड़गांव के मेदांता हॉस्पिटल में हुई, जहां 6 घंटे की सर्जरी में 40 डॉक्टरों की एक टीम ने काम किया। ये पूरी घटना अपने आप में कोई विचित्र कारनामे से कम नहीं है। दुनिया में विचित्रताएं मात्र इतनी ही नहीं है। मेडागास्कर में एक पेड़ ऐसा है जो दुनिया के टॉप 10 विचित्र पेड़ों में से एक है। इफेती शहर के पास स्थित इस पेड़ का नाम टी पॉट बाओबाब है। इसके मुख्य तने से एक तना निकला है, जिसके कारण इसका नाम टी पॉट पड़ा। 1200 साल पुराने इस पेड़ का आकार बोतल जैसा है। विशेषज्ञों ने यह अनुमान भी लगाया है कि इसमें एक लाख सत्रह हजार तीन सौ अड़तालीस लीटर पानी स्टोरेज करने की क्षमता है। आसपास के लोग इसे सहनशीलता का बड़ा उदाहरण मानते हैं। ऐसा इसलिए है क्योंकि कई दशक पहले भयानक सूखा पड़ने के बावजूद इस पेड़ को कोई नुकसान नहीं पहुंचा है।
इस प्रजाति के कुछ और पेड़ यहाँ हैं, जिनकी लंबाई 80 मीटर और तने की चौड़ाई 25 मीटर तक है। इस पर फूल बसंत ऋतु में आते हैं और वे ज़्यादा समय तक नहीं रहते हैं। उनके महत्व के कारण ही मेडागास्कर के बैंक नोट में उनकी छाप नज़र आती है। लेकिन असली छाप तो छोड़ेंगे Duke of Cambridge Prince William और डचेस ऑफ़ कैम्ब्रिज केट। दरअसल ये दोनों 7 दिसंबर से अमेरिका की तीन दिवसीय यात्रा पर होंगे। इसी समय पर स्कॉटलैंड की ऐतिहासिक सेंट एंड्रूज यूनिवर्सिटी के 600 साल भी पूरे हो रहे हैं। इसी मौके को यादगार बनाने और यूनिवर्सिटी के लिए अमेरिका से फंड इकट्ठा करने के लिए एक अनोखी पहल की गई है। रईस अमेरिकी चौसठ हज़ार पाउंड का टिकट लेकर शाही जोड़े विलियम और केट के साथ डिनर करने का मौका पा सकते हैं। फंड रेजिंग का यह कार्यक्रम तीन दिवसीय यात्रा के आखिरी दिन न्यूयॉर्क के मेट्रोपॉलिटन म्यूज़ियम ऑफ़ आर्ट में आयोजित किया जाएगा। खबरों के अनुसार चौसठ हज़ार पाउंड की कीमत चुकाकर इवेंट के लिए दो वीआईपी टिकट हासिल किए जा सकते हैं तथा Duke and Duchess of Cambridge से मुलाकात की जा सकती है। दरअसल सन 2000 में हिस्ट्री ऑफ़ आर्ट की पढ़ाई करते हुए इस जोड़े की पहली मुलाकात इस स्कॉटिश यूनिवर्सिटी में ही हुई थी, इसलिए ये यूनिवर्सिटी इनके लिए खास अहमियत रखती है। लेकिन वे लोग जो अपने साथी को अहमियत नहीं देते हैं, उनमें बेवफाई या धोखा देने की फितरत खानदानी होती है। जी हाँ, एक शोध में वैज्ञानिकों का कहना है कि एक खास किस्म का जीन किसी के धोखा देने की आदत की वजह होता है। ऑस्ट्रेलिया की क्वींसलैंड यूनिवर्सिटी के शोधकर्ताओं ने अपने अध्ययन में पाया कि बेवफाई की ये आदत माता पिता या दादा दादी से अनुवांशिक तौर पर भी मिल सकती है। उन्होंने एक ऐसे खास जीन की पहचान भी की है, जिसमें बदलाव के कारण किसी महिला में धोखा देने की आदत बन जाती है। अध्ययन के प्रमुख डॉक्टर ब्रेडन जीश ने कहा, हमारे शोध में ये पूरी तरह स्पष्ट हो गया है कि लोगों की जेनेटिक संरचना इस बात पर प्रभाव डालती है कि उनकी अपने साथी के अतिरिक्त किसी अन्य से संबंध बनाने की कितनी संभावना है। क्या दंग रह गए हैं आप? अजी अभी कहाँ, दंग तो आप अब रह जाएँगे इस केक की कीमत सुनकर। इस केक की कीमत इतनी ज़्यादा है कि इससे एक अच्छा खासा घर खरीदा जा सकता है। यह केक दुनिया का सबसे महँगा केक है। इस केक की कीमत है अठहत्तर हज़ार dollar. Luxury British online retailer very first two ने पेट्री शेफ जॉर्जिया ग्रीन के साथ मिलकर इस केक को बनाया है। इस केक में दक्षिण सागर में विशेष रूप से पाए जाने वाले मोती और रूबी लगे हैं। यह केक सीलोन, दालचीनी, अंडे और मक्खन से बना है। यह केक खास तौर पर क्रिसमस के लिए बनाया गया है और इसे केवल ऑनलाइन ही खरीदा जा सकता है। 10 दिसंबर से इस केक की बुकिंग ब्रिटेन में शुरू हो रही है, जिसमें केक के शिपिंग चार्जेस शामिल नहीं है। न्यूज़ चार्ट में आज सिर्फ़ इतना ही। नमस्कार।